दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार में अभी दरोगा की भर्ती चल रही है 1275 पदों पर। इसके रिगार्डिंग हमने एक डिटेल video बनाकर जानकारी दिया था कि आप कैसे बिहार दरोगा का फॉर्म भर सकते हैं। इस video में हमने देखा है, आप में से काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आ रहा है कि यहाँ पर ग्रेजुएशन की जो Certificate Number मांगी जा रही है, सर्टिफिकेट क्या होता है, मैट्रिक के Certificate Number मांगी जा रही है, ये क्या होता है, क्योंकि आपने देखा होगा यहाँ पर मोस्टली केस में जो स्टूडेंट के साथ समस्या हो रही है, यहाँ पर एजुकेशनल डिटेल को फिल करने में और यहाँ पर खासकर जो आपकी पासिंग Certificate Number मांगी जाती है इसको लेकर है। तो क्लियर आपको करेंगे कि ये पासिंग सर्टिफिकेट होता क्या है और पासिंग सर्टिफिकेट किस प्रकार आपको दिखता है और आपको यहाँ पर क्या डालना है उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले हमारे पास अभी आप देख पा रहे होंगे एक हमारे सामने ये आपकी सर्टिफिकेट है, इस पर क्लियर लिखा हुआ है सर्टिफिकेट, ये टेंथ का है, बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा जारी किया गया है। इस सर्टिफिकेट के ऊपर में देखेंगे तो आपको सीरियल नंबर मिलता है कि ये सर्टिफिकेट का जो क्रम संख्या है वो क्या है वो आपको यहाँ पर मिलता है। इसी नंबर को आपको वहां पर पूछी जाती है Certificate Number के रूप में। और सर्टिफिकेट कब बना है तो इसकी डेट भी आपको नीचे में आपको मिल जाती है। यहाँ पर देखेंगे डेट आपको पता चल जाता है, तो यही डेट आपको वहां पर डालनी है। तो समस्या यहाँ नहीं होता है, समस्या यहाँ होता है कि सर्टिफिकेट तो आपने समझ लिया कि किस प्रकार दिखता है और इसका Certificate Number कहाँ मिलेगा और इसका जो डेट है इशू डेट कहाँ मिलेगा, लेकिन दिक्कत यहाँ हो रहा है कि स्टूडेंट के पास ये जो पासिंग सर्टिफिकेट है वो है ही नहीं। देखिए भाई मेरे, ये जो पासिंग सर्टिफिकेट अभी आप देख पा रहे हैं, ये सर्टिफिकेट आपके विद्यालय में आ जाते हैं। जैसा अगर मान लीजिए आप मैट्रिक 2018, 16, 15, 14 कभी भी पास किया होगा तो उस रिजल्ट के आने के 3 से 6 महीना के अंदर में ही आपके विश्व, आपके जो विद्यालय होते हैं उस विद्यालय में बोर्ड द्वारा इस ओरिजिनल सर्टिफिकेट को भेज दिए जाते हैं। आप चाहे तो अभी जाकर अपने विद्यालय से इसे ले सकते हैं, जहां से भी आपने पास आउट किया होगा। विद्यालय के पास ऑलरेडी आपके सर्टिफिकेट रखे हुए हैं। अब काफी सारे लोग कहते हैं कि हमारे पास सर्टिफिकेट है नहीं, उनका हो सकता है अभी आप बाहर रह रहे होंगे, मान लीजिए दिल्ली रहते, पटना रहते, लेकिन अभी आप जा नहीं पाएंगे, तो वैसे स्थिति में अगर आपको फॉर्म को भरना है तो Certificate Number के जगह पर आप क्या डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर डालने के लिए आप मार्कशीट नंबर अगर आपके पास होगा, मार्कशीट होगा तो मार्कशीट पर भी यहाँ पर आप देखेंगे तो सीरियल नंबर आपको मिल जाता है, यही नंबर आप वहां पर दे सकते हैं। और इसी मार्कशीट के नीचे आपको ये इशू डेट भी मिल जाता है। तो ये आपने क्लियर समझा, लेकिन बेटर यही होगा कि पासिंग सर्टिफिकेट बोला गया है तो आप पासिंग सर्टिफिकेट ले लीजिए, उससे डालिए। अगर नहीं है तो वैसे स्थिति में आप मार्कशीट नंबर को भी यहाँ पर फिल कर सकते हैं और उसका इशू डेट बता सकते हैं। और एक बात ध्यान रखेंगे, जब भी आप इससे डालते हैं तो जब भी, भी आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी उस समय जो डिटेल अभी आप फिल करते हैं टेंथ का अगर मार्कशीट की डिटेल डालते हैं तो वेरिफिकेशन में उसी डॉक्यूमेंट को ले जाकर आपको सबमिट करानी है, क्योंकि आपकी वेरिफिकेशन होती है जिसमें आपने जो भी डॉक्यूमेंट की नंबर डाला है, जो भी इशू डेट डाला है वो मिलाया जाता है। तो अगर मान लीजिए आप उस समय अपना जो है पासिंग सर्टिफिकेट दिखाएंगे लेकिन अभी डिटेल आपने मार्कशीट को डाला है तो उस समय आपको परेशानी हो जाएगी। तो इन बातों को ध्यान रखें। इसी अकॉर्डिंग ग्रेजुएशन की अगर आपके पास मार्कशीट है तो मार्कशीट नंबर को ही डालें, सॉरी, अगर ग्रेजुएशन के आपके पास सर्टिफिकेट आ चुका है तो पहले सर्टिफिकेट नंबर को डालें। अगर नहीं होने की स्थिति में आप अपने मार्कशीट नंबर को भी फिल करेंगे और वेरिफिकेशन के समय कोशिश यही करना है कि जो नंबर आप यहाँ पर फिल करते हैं वही डॉक्यूमेंट को वहाँ पर प्रस्तुत करनी है, उनसे ही आपकी डिटेल को मिलान कर की जाएगी। तो आप ये चीज़ क्लियर हो जाइए। इसको लेकर आप लोग लगातार पूछ रहे थे कि क्या डाले क्या ना डाले, इसको लेकर हमने आपकी पूरी डाउट और कंफ्यूजन को दूर किया और ये सर्टिफिकेट किस प्रकार होता है वो भी आपने देख पाया होगा। अब जाकर आप चाहे तो अभी अपने कॉलेज या अपने स्कूल से जाकर इसे ले सकते हैं। एक दिन दो दिन में आपको आराम से, स्कूल वाला तो आपको हाथों हाथ दे देगा, लेकिन यूनिवर्सिटी में आपको समय लगेगा, एक दिन दो दिन चार दिन, मैक्सिमम वन वीक का समय लगेगा और आपको जो सर्टिफिकेट है वो दे दिया जाएगा। पास होने के छः महीने से तीन महीने के अंदर अगर हो चुका है आपका रिजल्ट आया हुआ तो आराम से आपका सर्टिफिकेट आ चुका होगा। मैं उम्मीद करता हूं आपका सारा कन्फ्यूजन दूर हुआ होगा। video पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और video को शेयर करें अपने दोस्तों तक, ताकि उनको भी ये कन्फ्यूजन दूर हो पाए कि इन डिटेल में क्या फिल करनी है और मार्कशीट नंबर आप डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं, डालेंगे तो आपको क्या करनी होगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।